डियर स्टूडेंट, रिलेटिव का मतलब है किसी चीज़ से रिलेट करना। फॉर एग्जांपल, मैं कहता हूं कि ये टेबल की लेंथ 10 फीट है, तो इसका मतलब कि हम इसको किसी स्टैंडर्ड से रिलेट करते हैं। तो साइंटिस्ट ने 1 फीट का एक स्टैंडर्ड रखा हुआ है। अब अगर इस टेबल की लेंथ 10 फीट है, इसका मतलब कि उस स्टैंडर्ड के मुकाबले में ये 10 फीट लॉन्ग है। इसी तरह मैं अगर कहता हूं इस मार्कर का वेट 20 ग्राम्स है, तो साइंटिस्ट ने वंस अगेन एक ग्रेन रखा हुआ है जिसका स्टैंडर्ड मैस 1 ग्राम है। इसका मतलब कि ये 20 टाइम्स उस स्टैंडर्ड के मुकाबले में ज़्यादा भारी होगा। यानी कि हम किसी भी चीज़ के मैस को या लेंथ को या किसी भी चीज़ को हम किसी ना किसी स्टैंडर्ड से रिलेट करते हैं। तो एटम के मैंने आपको बताया एटॉमिक मास होते हैं, तो उनको भी तो किसी ना किसी स्टैंडर्ड से रिलेट करना चाहिए। इस चीज़ के लिए साइंटिस्ट ने एलिमेंट्स को स्टैंडर्ड मानना शुरू किया। सबसे पहले उन्होंने हाइड्रोजन को स्टैंडर्ड रखा बिकॉज उसका एटॉमिक मास था 1। अब अगर किसी भी एटम का एटॉमिक मास 16 है, इट मींस कि वो उस स्टैंडर्ड के मुकाबले में 16 टाइम ज्यादा भारी है। या किसी भी एटम का एटॉमिक मास है 24, इसका मतलब वो हाइड्रोजन के मुकाबले में 24 टाइम ज्यादा हैवी है। लेकिन स्टूडेंट्स, किसी भी चीज को स्टैंडर्ड मानने के लिए जो प्रोसीजर्स थे, जो पॉइंट्स थे, उनमें हाइड्रोजन पूरा नहीं हो रहा था। तो एट द एंड साइंटिस्ट को कार्बन को सिलेक्ट करना पड़ा जो कि उन सारे पॉइंट्स को या स्टैंडर्ड को वेरीफाई कर रहा था। अब प्रॉब्लम ये हुई कि कार्बन का तो एटॉमिक मास है 12, तो हम कैसे रिलेट कर सकते हैं कि एक एटम का एटॉमिक मास है 16, तो वो कार्बन से कितना ज्यादा भारी है, यानी 12 रेशो 16 करके कुछ अजीब सी एक रेशो बन जाएगी, तो हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते। तो साइंटिस्ट ने स्टैंडर्ड को तो चेंज नहीं किया, लेकिन एक चेंजिंग जरूर कर दी कि कार्बन के एटॉमिक मास 12 को 1/12 से मल्टीप्लाई कर दिया, जिसका आंसर बन गया वंस अगेन 1। तो इसका मतलब अब मैं कह सकता हूं कि एक एटम का एटॉमिक मास अगर 16 है तो वो 1/12 पार्ट ऑफ कार्बन से 16 टाइम ज्यादा हैवी होगा। तो आप बात फॉलो कर रहे हैं। इसी तरह अगर मैं कहता हूं एक एटम का एटॉमिक मास है 10, इसका मतलब कि वो कार्बन के 1/12 पार्ट से 10 टाइम ज्यादा भारी होगा। बस यही relative atomic mass है कि जिसमें आप किसी भी एटम को किसी स्टैंडर्ड एटम से कंपेयर करते हैं। हमारे केस में 1/12 पार्ट ऑफ कार्बन के एटम से कंपेयर किया जाएगा, बिकॉज वंस अगेन मैं रिपीट करता हूं कि 1/12 मल्टीप्लाई बाय 12 आपको आंसर मिल जाएगा 1। 12 का मतलब कार्बन का एटॉमिक मास है 12 और 1/12 मतलब कि उसको 1/12 से मल्टीप्लाई कर दें तो answer will be 1। Dear students, relative atomic mass की जरूरत क्यों पड़ती है? एक एटम का एटॉमिक मास बहुत ज़्यादा छोटा होता है तो हम उसको फाइंड नहीं कर सकते, तो इस वजह से हम उसको किसी भी सब्सटेंस से या किसी एलिमेंट से या किसी स्टैंडर्ड रेफरेंस से कंपेयर जरूर कर सकते हैं।
That's why हमें relative atomic mass की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ पे आपको डेफिनेशन के साथ ये क्वेश्चन भी आ जाता है पेपर में कि what is relative atomic mass, why it is needed. So we may define relative atomic mass as the mass of an atom of element as compared to carbon 12 atom is called as relative atomic mass.